डीडवाना जिले के मौलासर में पंचायत समिति भवन में घटिया निर्माण सामग्री और कोटा स्टोन की जगह ग्रेनाइट लगाने के मामले की जांच को लेकर नागौर सीईओ रविंद्र कुमार के नेतृत्व में जांच दल द्वारा मौलासर पहुंचकर जांच की गई। जांच के लिए एक दल नागौर से तो दूसरा दल जयपुर से, दोनों ने संयुक्त कार्य करते हुए पंचायत समिति भवन की छत को खोदकर निर्माण सामग्री जुटा गई है। गौरतलब है कि molasar panchayat samiti भवन का निर्माण 2018 में पूर्ण कर लिया गया था तथा संबंधित ठेकेदार ने विभाग के सुपुर्द कर दिया गया था। 2019 में घटिया निर्माण सामग्री और कोटा स्टोन की जगह ग्रेनाइट लगाने की शिकायत को लेकर जांच कमेटी द्वारा इसकी जांच की गई थी, जिसमें जयपुर लेबल पर जांच के बाद चार अधिकारियों पर गाज गिरी थी, जिन्हें बाद में सस्पेंड कर दिया गया, हालांकि कुछ समय बाद बहाल भी कर दिया गया था। इसके बारे में प्राप्त जानकारी के अनुसार पंचायत समिति भवन में घटिया निर्माण सामग्री को लेकर तत्कालीन पंचायत राज मंत्री रमेश मीणा के संज्ञान पर जांच करवाई गई थी, लेकिन आज तक इसका परिणाम नहीं निकला। सीईओ ने अपनी देखरेख में भवन की छत पर से सामग्री के नमूने लिए और जांच की। सीईओ द्वारा पंचायत समिति भवन पहुंचकर सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों के साथ बैठक लेकर संपूर्ण जानकारी लेते हुए पंचायत समिति भवन की छत पर पहुंचकर छह इंच से अधिक खुदवाकर निर्माण सामग्री की जांच के लिए नमूने लिए। इस दौरान वित्तीय सलाहकार सदस्य ग्रामीण विकास एवं पंचायत राज विभाग जयपुर के प्रताप सिंह पूनिया, अतिरिक्त निदेशक प्रशासक सदस्य जल ग्रहण विकास एवं भू संरक्षण के रिचपाल चौधरी, संयुक्त आयुक्त सदस्य पंचायत राज विभाग सुरेंद्र सिंह राठौड़, अधिशासी अभियंता बीकानेर रामनिवास सहित तत्कालीन विकास अधिकारी प्रेमराज मीना, मनोहर लाल शर्मा, विनोद कुमार कुमावत, वर्तमान विकास अधिकारी गणेशाराम सहित एक्सीएनएईएन सहित अन्य कर्मचारी मौजूद रहे। इस जांच को लेकर सीईओ रविंद्र कुमार ने चुप्पी साध रखी है और मीडिया से रूबरू होने से मना कर दिया।